दोस्तों, कैसे हो आप लोग? सुपरस्टार sunny deol की Gadar 2 Indian box office पर हिस्टोरिकल सतासठ दिन कंप्लीट कर चुकी इस वीडियो में बात करेंगे gadar 2 ने पहले दिन से लेकर अब तक इंडियन box office पे कितनी कमाई की है, बॉलीवुड से कितना कलेक्शन किया, gadar 2 का life time Bollywood box office collection कितना होगा और gadar 2 ने बॉक्स ऑफिस के किस किस मूवी के रिकॉर्ड्स की धज्जियां उड़ा दी हैं। वहीं पर आप लोग कंपेरिजन करेंगे Gadar 2, Pathaan, Baahubali 2, triple R, K G F 2 और जबकि शाहरुख खान की फिल्म जवान के box office collection के बारे में और जानेंगे किस मूवी ने बाजी मारी है। डेफिनेटली gadar 2 ने बॉक्स ऑफिस के सारी मूवीज़ के रिकॉर्ड्स की धज्जियां उड़ा दी हैं। तो बस आप लोग इस वीडियो के साथ बने रहेगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक ही विनती, अगर आप सनी पाजी को दिल से प्यार करते हो इस वीडियो को दिल से लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे। बेसिकली अगर बात करें शाहरुख खान की फिल्म जवान अपने पहले दिन हिंदी बेल्ट में पैंसठ करोड़ की कमाई की। gadar 2 ने अपने पहले दिन हिंदी बेल्ट में चालीस करोड़ की ओपनिंग ली। शाहरुख खान की फिल्म पठान अपने पहले दिन पचपन करोड़ की ओपनिंग ली। gadar 2 शाहरुख खान की फिल्म पठान मूवी के पहले दिन का पचपन करोड़ के रिकॉर्ड को तोड़ सकती थी, लेकिन इसके पीछे एक बहुत बड़ी रीज़न है जो मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। जबकि बाहुबली 2 ने अपने पहले दिन हिंदी बेल्ट में इकतालीस करोड़ की ओपनिंग ली। gadar 2 ने अपने पहले तीन दिनों के अंदर एक सौ चौंतीस करोड़ की कमाई की हिंदी बेल्ट में, पठान ने एक सौ इकसठ करोड़ की कमाई की, जबकि बाहुबली 2 ने एक सौ अट्ठाईस और जवान ने एक सौ अस्सी करोड़ की कमाई की थी। पहले सात दिनों के अंदर शाहरुख खान की फिल्म जवान ने हिंदी बेल्ट में तीन सौ सत्ताईस करोड़ की कमाई की। gadar 2 ने पहले सात दिनों के अंदर दो सौ चौरासी करोड़ की कमाई की, पठान ने तीन सौ अठारह करोड़ की कमाई की, जबकि बाहुबली 2 ने पहले सात दिनों के अंदर दो सौ सैंतालीस करोड़ की कमाई की। बेसिकली आप लोग देख सकते हो gadar 2 बाहुबली 2 और पठान को पीछे छोड़ती जा रही है। अगर बात करें सबसे फास्टेस्ट चार सौ करोड़ का हिंदी बेल्ट में कमाई शाहरुख खान की फिल्म जवान ने ग्यारह दिनों के अंदर कंप्लीट किया। gadar 2 ने बारह दिन लगाए, जबकि शाहरुख खान की फिल्म पठान ने भी बारह दिन लगाए थे चार सौ करोड़ का हिंदी बेल्ट में कमाई करने के लिए, जबकि बाहुबली 2 ने पंद्रह दिन लगाए थे चार सौ करोड़ का नंबर क्रॉस करने के लिए। शाहरुख खान की फिल्म जवान ने अठारह दिनों का इंडियन बॉक्स ऑफिस पे हिंदी बेल्ट में पाँच सौ करोड़ का नंबर क्रॉस किया, जबकि gadar 2 ने चौबीस दिनों के अंदर नंबर क्रॉस किया था। पठान ने अट्ठाईस दिन लगाए, जबकि बाहुबली 2 ने पैंतीस दिन लगाए थे हिंदी बेल्ट में पाँच सौ करोड़ की कमाई करने के लिए। बेसिकली अगर बात करें शाहरुख खान की film Jawan life time Hindi belt में छह सौ करोड़ का नंबर क्रॉस करेगी। gadar 2 ने लाइफ टाइम हिंदी बेल्ट में पाँच सौ अट्ठाईस करोड़ की कमाई कर ली है। पठान ने पाँच सौ चौबीस करोड़ की कमाई की, जबकि जबकि बाहुबली 2 ने पाँच सौ ग्यारह करोड़ की हिंदी बेल्ट में कमाई की। अगर बात करें इंडिया की टॉप टेन हाईएस्ट हिंदी बेल्ट में कमाई करने वाली मूवीज़ के रिकॉर्ड्स के बारे में, शाहरुख खान की फिल्म जवान नंबर वन पे पाँच सौ पचासी करोड़ की हिंदी बेल्ट में कमाई कर चुकी है। नंबर सेकंड पे sunny deol की gadar 2 पाँच सौ अट्ठाईस करोड़ के साथ, नंबर थर्ड पे पठान पाँच सौ चौबीस करोड़ के साथ, बाहुबली 2 का पाँच सौ ग्यारह, के जी एफ चैप्टर का चार सौ पैंतीस, दंगल का तीन सौ सत्तासी, संजू का तीन सौ बैतालीस, पीके का तीन सौ चालीस, बजरंगी भाईजान, सुल्तान, ट्रिपल आर सारी मूवीज़ की हिंदी बेल्ट के रिकॉर्ड को तोड़ के इंडिया की number second highest box office पे कलेक्शन करने के रिकॉर्ड gadar 2 अपने नाम कर चुकी है। अगर बात करें शाहरुख खान की फिल्म पठान का बजट था 250 करोड़ और पठान फिल्म में बॉलीवुड से कलेक्शन किया चार गुना। अगर बात करें जवान फिल्म का बजट है 300 करोड़ और जवान फिल्म बॉलीवुड से चार गुना एक्स्ट्रा कमाई करने में कामयाब हो चुकी है। बेसिकली अगर बात करें gadar 2 का बजट है 75 करोड़ और gadar 2 अपने बजट के हिसाब से बॉलीवुड से 700 करोड़ का नंबर क्रॉस कर दिया है। gadar 2 ने अपने बजट से 10 गुना ज़्यादा कमाई की है। आप लोग सोचो पठान का चार, जवान का चार गुना एक्स्ट्रा कलेक्शन, जबकि शाहरुख खान की फिल्म जवान पठान Box Office पर अच्छी कमाई की, लेकिन gadar 2 का जो box office collection as compare to Jawan और पठान बजट के लिहाज से gadar 2 ने 75 करोड़ के बजट से पूरे 9 गुना ज़्यादा Box Office Collection किया है। अब तक gadar 2 इंडियन Box Office पे इंडियन अर्निंग्स में 533 करोड़ की कमाई कर चुकी है और gadar 2 ने बॉलीवुड से 710 करोड़ की कमाई कर ली है। gadar 2 का life time Bollywood box office collection लगभग 715 करोड़ के करीब रहने वाला है। gadar 2 को इंडियन Box Office पर रिलीज हुए हिस्टोरिकल दो मंथ कंप्लीट हो चुके हैं और gadar 2 Box Office पर आज भी पब्लिक का दिल जीतती जा रही है। sunny deol की gadar 2 ने Box Office की रिकॉर्ड्स की धज्जियां उड़ा दी हैं। मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि gadar 2 जो थी वो पठान फिल्म के पहले दिन के हिंदी बेल्ट के 55 करोड़ के रिकॉर्ड को तोड़ने की ताकत रखती है, लेकिन इसके पीछे एक बहुत बड़ी रीज़न है जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। sunny deol की gadar 2 को इंडियन Box Office पे 4000 स्क्रीन के ऊपर रिलीज किया गया था, जबकि शाहरुख खान की फिल्म पठान को 5500 स्क्रीन मिली थी अपने इंडियन Box Office पे पहले दिन। अगर शाहरुख खान की फिल्म जवान इंडियन Box Office पे 5500 स्क्रीन के ऊपर 55 करोड़ की ओपनिंग ले सकती है, तो sunny deol की gadar 2 भी डेफिनेटली अगर 5500 स्क्रीन के ऊपर रिलीज होती तो पहले दिन ईजिली पैंसठ करोड़ से लेकर 60 करोड़ की ओपनिंग ले सकती थी। बेसिकली रीज़न ये है कि gadar 2 को इंडियन Box Office पे केवल 4000 स्क्रीन मिली थी और gadar 2 को इंडियन Box Office पे जितना भी कलेक्शन हुआ है सिंगल स्क्रीन के ऊपर हुआ, जबकि शाहरुख खान की फिल्म जवान ने नेशनल सिनेमा से, पठान ने नेशनल सिनेमा से बहुत ज़्यादा कलेक्शन हुआ है, जबकि gadar 2 का नेशनल सिनेमा में Box Office Collection बहुत ज़्यादा कम हुआ है। sunny deol की gadar 2 अब तक इंडियन Box Office पर और बॉलीवुड में तीन करोड़ अस्सी लाख फुटफॉल, तीन करोड़ अस्सी लाख टिकट सेल आउट कर चुकी है, जबकि शाहरुख खान की फिल्म पठान ने तीन करोड़ पचास लाख टिकट सेल आउट किए थे और एक हज़ार पचपन करोड़ की कमाई की थी, जबकि gadar 2 ने तीन करोड़ अस्सी लाख टिकट सेल आउट की हैं और सात सौ पंद्रह करोड़ की कमाई की बॉलीवुड से। बेसिकली आप लोग कंपैरिजन लगा सकते हो, gadar 2 के जो टिकट प्राइस थे एज़ कंपेयर टू पठान बहुत ज़्यादा कम थे, जिसकी वजह से sunny deol की gadar 2 को पूरे हिंदुस्तान ने देखा है, बच्चे बच्चे ने sunny deol की gadar 2 को देखा है और gadar 2 के पीछे ऐसे ही नहीं पूरा इंडिया पागल हो गया था। जबकि शाहरुख खान की फिल्म जवान तीन करोड़ पचास लाख टिकट सेल आउट करने का रिकॉर्ड कायम कर चुकी। मुझे नहीं लगता कि जवान और पठान gadar 2 के तीन करोड़ अस्सी लाख लाइफ टाइम फुटफॉल के रिकॉर्ड को तोड़ पाएगी। बेसिकली sunny deol के gadar 2 ने Box Office में बड़े बड़े रिकॉर्ड्स कायम कर दिए हैं जो आने वाले कई सालों तक इतिहास के पन्नों में र-, रचे जाएंगे, हमेशा याद रखे जाएंगे। आपको Box Office पे आए दिन हर 10 से 15, 20 से 25 दिनों के बाद एक न्यू मूवी देखने को मिलती है, लेकिन कुछ मूवीज़ ऐसी होती है जो आपके घर दिल के अंदर अपना घर बना जाती हैं और इन मूवीज़ को हमेशा याद रखा जाता है। उसी तरह gadar 2 भी इंडियन Box Office पे हमेशा याद रखी जाएगी। विदाउट वी एफ एक्स छियासठ साल की स-, उम्र में sunny deol ने पब्लिक का ऐसा दिल जीता है कि पब्लिक आज भी इस मूवी को लाइनों में लग के टिकट्स लेके देख रही है। इस वीडियो में आपको जो भी इन्फॉर्मेशन देगी वो हंड्रेड परसेंट रियल है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक सी you soon. Like और सब्सक्राइब कर दीजिएगा।